आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे reliance इंडस्ट्रीज के बारे में और साथ साथ में जो Future Group की डील हो रही है उसके बारे में लेटेस्ट अपडेट करेंगे। Amazon yet again is successful, उनकी स्ट्रेटजी है यहां पर डिले करने के लिए। हमारे सिस्टम में बहुत सारे लूप होल्स हैं और Amazon knows it very well how to use them. ये एक बहुत ही पैथेटिक सिचुएशन बनती जा रही है, स्पेशली शेयर होल्डर्स, आप और हम जैसे लोग जो इसमें पैसा लगा के बैठे हैं एक साल से ज्यादा से जब से डील शुरुआत हुई है। चलिए चलकर reliance इंडस्ट्रीज के बारे में बात करते हैं। reliance इंडस्ट्रीज का अगर बात करें तो अच्छा बाउंस बैक दिखाया है लोअर लेवल से, टेक्निकल बाउंस बैक कह सकते हैं इसको। ओवरसोल्ड जोन में कभी भी शेयर को मत बेचिए, इनफैक्ट वहां पर लार्ज कैप जैसी reliance इंडस्ट्री जैसी इस कंपनी आपको खरीदने की जरूरत है। यहां पर dip is a buying opportunity और Future Retail सागा जो ये चल रहा है, जैसे ही ये सॉर्ट आउट होगा तो reliance में भी बहुत अच्छा स्पर्ट आएगा। पर जो अभी का स्पर्ट आया है वो Jio बिजनेस के रेफरेंस में आया है। Jio बिजनेस ने यहां पर स्टार्ट किया है अपना टैरिफ हाई करने के लिए, जिसके चलते हुए आगे फर्दर इंप्रूवमेंट आएगा रियलाइजेशन में और जो Jio अभी लॉस मेकिंग यूनिट है पोटेंशियली ब्रेक इवन पर पहुंच सकती है। तो इस सब के चलते हुए यहां पर ट्रेडिंग सर्कल में थोड़ा सा माहौल गर्म है reliance इंडस्ट्रीज के लिए। reliance इंडस्ट्रीज की बाय की रिकमेंडेशन और Future Group के सारे स्टॉक को हम आपको होल्ड करने की सलाह दे रहे हैं। सीसीआई की जो प्रक्रिया चल रही है ये एक बहुत ही स्लो एक्ट है, वेरी वेरी स्लो एक्ट। जितना कछुए की चाल होती है उस तरह से सीसीआई यहां पर काम कर रहा है। अब तक तो सारा मामला रफा दफा हो जाना चाहिए था सीसीआई की तरफ से। अगर reliance की बात करी जाए, वैल्यूएशन थोड़ा सा मार्केट करेक्शन की वजह से इसमें नीचे को आया था, पर ये अब बाउंस बैक दिखाया है। आईसीआईसीआई डायरेक्ट की अगर बात करें तो इसने इसका target 2925 का बताया है 12 महीने के अंदर। हमारे हिसाब से बहुत जल्दी ये इस target पर पहुंच जाना चाहिए। आइए चलकर आज का देखते हैं एक्शन क्या हुआ है। Future Retail ऑलमोस्ट फ्लैट रहा है। वॉल्यूम की दृष्टि से देखा जाए तो करीब 11 लाख शेयर हैंड एक्सचेंज हुए। इंटरेस्टिंगली फ्यूचर सप्लाई चेन जो कि एक प्राइमरी इंडिकेटर था, यहां पर जब इन्होंने अशोक कुमार गुप्ता जी ने जब इस डील को अप्रूव किया तो उन्होंने कहा था सप्लाई चेन और बैकएंड का इनोवेशन इंप्रूव होगा। तो ये एक अच्छा स्पर्ट आया है, इसमें 3% के आसपास इंटरेस्टिंग होगा, वॉल्यूम के साथ बढ़ा है। कल का जो प्रक्रिया होगी देखा जाएगा। उम्मीद यही लगाई जा रही है Future Retail के रेफरेंस में अगर बात की जाए, अभी भी ये 47 से लेकर आपका 56 की रेंज है हमारी, जो ब्रॉडली रहेगी जब तक सीसीआई का डिसीजन नहीं आ जाता है इसके रेफरेंस में, जो कैंसिल कर सकता है इस डील को। reliance इंडस्ट्रीज ने बहुत अच्छा बाउंस बैक किया, देखिए लोअर लेवल से 2300 के लेवल से अभी फिर से ऑलमोस्ट 2500 का लेवल दो बार टच करने की कोशिश की है। तो ये अच्छा पोजीशन है reliance इंडस्ट्रीज का। जो लोग मिस आउट कर चुके हैं रैली उनके लिए बढ़िया पोजीशन। मैकडी ने ऑलरेडी बाय सिग्नल जनरेट कर दिया है, बुलिंजर बैंड के मीन लेवल पर आ चुका है, हो सकता है अपर लेवल तक जाने की कोशिश करे। तो आप अगर अभी तक सारा पैसा नहीं लगाया है तो 50% आप अभी लगा सकते हैं, 50% कैश रखिएगा reliance इंडस्ट्रीज के रेफरेंस में। दोस्तों अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please hit the subscribe button, consult your financial advisor before investing in trading. और अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मिल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।